नमस्कार दोस्तों, मैं Jyoti Singh और मैं आज आपसे बात करने जा रही हूँ लॉ ऑफ Spiritual Success के बारे में। सफलता के आध्यात्मिक नियम क्या हैं? आप बोलोगे कि आप दीपक चोपड़ा की बुक की बात करने जा रहे हो? No, I am not going to speak about that my dear friends. यहाँ पे मैंने जो भी ध्यान साधना की है और जो भी ईश्वर का आशीर्वाद मुझे प्राप्त हुआ है और जो कुछ भी मैंने उससे सीखा है, मैं उन चीज़ों को आपसे डिस्कस करने जा रही हूँ, ठीक है? तो देखिए, चलिए हम मुद्दे पे सीधे आते हैं और पहला जो लॉ ऑफ Spiritual Success है वो यह है कि जब भी आप प्रार्थना करें तो दृढ़ निश्चय के साथ यह तय कर लें कि उस प्रार्थना का उत्तर अवश्य आना चाहिए। मतलब जब भी आप प्रे करें तब आप दृढ़ निश्चय के साथ यह तय कर लें कि इस प्रार्थना का उत्तर अवश्य आना चाहिए। जब तक इसका उत्तर नहीं आएगा मैं भगवान को नहीं छोड़ूंगा, मैं अपने विश्वास को नहीं छोड़ूंगा। अगर मैं प्रार्थना कर रहा हूँ तो मुझे इसका उत्तर अवश्य आएगा। और दोस्तों, ये आपका यहाँ पे 100% विश्वास होना अति आवश्यक है, क्योंकि अगर आपने 99% विश्वास रखा, 1% का भी डाउट रखा, तो हमेशा ध्यान दीजिए 99% faith plus 1% doubt is equal to 100% failure. Only 100% faith is equal to 100% result. The next point, my dear friends, the next principle I will tell you, the second principle, that is <clears throat> एकांत में रहने का मैक्सिमम समय निकालें और दूसरों के साथ रहने से बचें। माय डियर फ्रेंड्स, आप आइसोलेशन को लव करें। If you talk to me what I love, I will say I love isolation. मैं अकेलेपन को प्यार करती हूँ, प्यार ही नहीं बहुत प्यार करती हूँ। अगर मेरे यहाँ ढेर सारे लोग आ जाएं तो मुझे बहुत एक बार सोचना पड़ता है, भैया तुम लोग जाओगे कब, ट्रूली स्पीकिंग। और ये मेरा नहीं, कोई भी इंसान जो ईश्वर के टुवर्ड्स अपने पैर को बढ़ाने की कोशिश करता है उसको लोगों से तो दूरी बनानी पड़ती है दोस्तों। अब दूरी बनाने का मतलब ये नहीं कि आप किसी से बात ही नहीं करें, हाँ पूर्ण रूप से किसी को अवॉइड करो, ऐसा नहीं है। एक जो बोलेंगे एक शब्द से काम चल जाए तो दूसरे का इस्तेमाल ना करें, एक सेंटेंस से काम चल जाए तो दूसरे सेंटेंस का इस्तेमाल ना करें, ठीक है। आप बोलेंगे ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए दोस्तों कि जो लोग हमारे साथ उठते बैठते हैं, ऐसे बहुत सारे आउटसाइडर्स भी होते हैं और घर में भी कभी-कभी कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि एक स्पॉन्ज की तरह होते हैं। जैसे स्पॉन्ज पूरा अगर पानी के, पानी के नीचे आपने उस स्पॉन्ज को रखा तो स्पॉन्ज पूरे पानी को सोख लेगा, पूरे नमी को सोख लेगा। वैसे ही कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो आपके पास आते हैं तो आपके अंदर जो भी जूस है, आपके अंदर जो भी अच्छी चीज़ें हैं वो पूरी यू नो वो सोख लेते हैं और आपको ड्राई छोड़ देते हैं। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उनका माइंडसेट, उनके विचार आपसे नहीं मिलते हैं। और अगर उनके विचार आपसे नहीं मिलेंगे तो आज सीधी सी बात है कि आप तो उनको दोगे लेकिन आपको उनसे कुछ गेन नहीं होगा। तो आप बोलोगे तो क्या हम लोगों की मदद नहीं करें? नहीं, मैंने मदद के सेंस में आपको ये नहीं बोला आप किसी की मदद नहीं करें, आप मदद करें जब भी उसकी आवश्यकता है।
लेकिन आप सही लोगों के साथ रहें, आप आध्यात्मिक लोगों के साथ रहें, आप वैसे लोगों के साथ रहें जो कि अपनी मॉरल ड्यूटीज़ को समझते हैं, जो कि अपने फर्स्ट राइट को समझते हैं। और हम सभी का पहला कर्तव्य जो है वो ईश्वर के टुवर्ड्स है, ईश्वर की साधना करना, ईश्वर को याद करना और ईश्वर को प्यार करना और ईश्वर के सानिध्य में रहना, यह हमारी पहली इस जो है वो प्रायोरिटी होनी चाहिए। दोस्तों, तो हमने देखा कि हमें एकांत में रहने की प्रैक्टिस करनी है, आइसोलेशन का मैक्सिमम प्रयत्न करना है, क्योंकि अगर हम आइसोलेशन में रहेंगे तो डेफिनेटली दोस्तों हमें वो चीज़ मिलेगी जो हमें मिलनी चाहिए। और सेकंड पॉइंट, अभी थर्ड पॉइंट पे हम आते हैं, थर्ड प्रिंसिपल पे, और वो प्रिंसिपल है don't waste your time in laziness. Don't, yes my dear friends, don't waste your time in laziness. आप अपने समय को आलस्य में ना गंवाएं। आप बोलोगे अरे क्या बात कर रहे हो, हम आलस्य में समय को नहीं गंवाते, हम तो मतलब you know, आप बोलते हो कि अगर कोई आपसे पूछता है आज आप क्या कर रहे हो, आज ध्यान करोगे, साधना करोगे, मेडिटेशन करोगे, तो आप बोलते हो नहीं नहीं नहीं, अरे यार मत पूछो, आज नहीं, संडे को देखते हैं, आज मेरे पास बहुत काम है, I am literally busy, I am too busy. देखो दोस्तों, आज अगर आप इस धरती के, मैं बोलूँगी 99% लोगों के पास जाओ और पूछो कि आप मेरा साथ दोगे या आप मेरे साथ बैठोगे, मैं आपसे कुछ अच्छी बातें करने वाला हूँ जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है आपके जीवन के लिए, तो उनका उत्तर क्या होगा मालूम है? उनका उत्तर, सभी का उत्तर एक ही होगा, I am too busy, I am too busy, please not, I don't have time right now. My dear friends, listen, you don't have time for whom? You don't have time for yourself, you don't have time for God, you don't have time for spirituality within you. And you, and remember my dear friends, I always say, Maharshi Patanjali quote, we are spiritual beings with human instincts. We are not human beings with spiritual instincts. Okay, so try to understand this. This is your journey, and in this journey, the priority you have to give for yourself and meditation too. Another thing, my dear friends, you know, people who say I'm too busy, if literally they will see their own timetable, or if you will see their own timetable, then you will find they are busy while doing nothing. They are busy while doing nothing or very petty work. Okay, they are busy in cooking, they are busy in having food, they are busy in sending children to school, they are busy in their work for 8 hours, 6-7 hours, they are busy in traveling, they are busy in listening music, they are busy in watching TV, they are busy in listening debates, all this. Hey, do you think we have come on this universe for this? No, my dear friends, I don't think so. We are on this universe to Do all these petty things. We are here. We are here to do something extraordinary. And first and foremost, I'll say we are here for our own salvation. We are here for our own moksha. You say, Jyoti, please don't talk about moksha. I'm very young age. Hey, listen, I'm also young age. I'm not a aging person who is going to preach you. Hey, listen. You love people. What do you get? Do you, any, is there anybody who will say, hey, I love people, I love world, I love my spouse, I love my boyfriend, and he's a person who loves only me. He doesn't love anyone. He's a person who is all along with me all day long, and uh, in future he is going to be with me and he is not going to see anybody else. Do you think, is there any person like that? If there is any person, please tell me. I will make friendship first of all before that to you. Hey, listen, there is nobody like that. Neither your parents, nor your spouse, nor your boyfriend. Because you know why? Then why it happens? I'll see. You know, in each and everything, wherever we show our love, love diminishing applies. Love diminishing. What is love diminishing means? When a relationship or a person comes first hand in your life, then what happens, friends? Then in that first hand, you get attracted towards that thing, okay? And there will be a time you will be attracted, attracted, attracted a little more. But again, there will be time when there will be repulsion, okay? And when at that time you will find love diminishing, means that love, that connection will start decreasing day by day. और ह्यूमन रिलेशन में जब भी आप, अभी देखो कुछ लोगों को हो सकता है समझ में ना आया हो मैंने इंग्लिश में क्या बोला, मैंने ये बोला लॉ ऑफ डिमिनिशिंग ये होता है कि जब भी हम किसी नए व्यक्ति के संबंध में आते हैं, हैं या हम अपने परिजनों के संबंध में रह-, के साथ में रहते हैं, सानिध्य में रहते हैं, तो एक समय रहता है कि हमें उनसे प्यार बहुत होता है। फॉर एग्जाम्पल एक स्मॉल चाइल्ड है, छोटा बच्चा, छोटा बच्चा जब अपनी माँ के पास रहता है, एक छोटा बच्चा जो कि चल नहीं सकता, बोल नहीं सकता, बस वो अपनी माँ के ऊपर डिपेंड करता है, तो आपको पता है उसकी दुनिया में सबसे प्यारी चीज़ और सब इकलौती चीज़ क्या होती है, वो उसकी माँ होती है। क्योंकि वही उसको खिलाती है, वही उसको पिलाती है, वही उसको सुलाती है, वही उसके हर एक चीज़ का ध्यान रखती है। तो उस बच्चे को आप दुनिया के हर चीज़ उस टाइम दो, उसको कोहिनूर दो, कुछ भी दो, बोलेगा ना बाबा ना मेरी माँ दो, okay. But remember after some time what happens, वही बच्चा एक साल का होता है, डेढ़ साल का होता है, फिर वो थोड़ा घूमना टहलना शुरू करता है, चलना शुरू करता है, तो वो थोड़ा माँ के बगैर भी रह लेता है। फिर वो दो तीन साल में एंटर करता है, तो फिर वो उसको, वो फिर भी माँ से तो अटैच रहता है फाइव सिक्स ईयर तक, बट आफ्टर फाइव सिक्स ईयर वो स्कूल जाना शुरू करता है, वो जो है कॉलेज, अ, स्कूल जाना शुरू करता है, अपने दोस्त मित्र बनाता है। फिर वो खिलौनों से, मतलब चाइल्डहुड जो एक माँ भी बस उसके लिए एकमात्र साधन थी प्यार के लिए, आप बोल सकते हो, या कनेक्ट होने के लिए, एक समय के बाद ऐसा आता है कि वो माँ के बजाय वो खिलौनों में भी बहुत इंगेज रहता है। उसके खिलौने छीन लो तो वो बहुत रोता है, अरे तुमने मेरे खिलौने क्यों ले लिए। बट वही बच्चा और बड़ा होता है, फिर उसको खिलौने से भी नहीं अच्छे लगते, उसको दोस्त अच्छे लगते हैं, उसके भी दो चार दोस्त होते हैं, वो आउटिंग बाहर जाता है। Give me a moment, I will close the window because it's making noise, give me a moment.
Yes friends, thank you. So अब देखो वो बच्चा जो है बाहर जाता है, वहाँ पे भी आप देखते हो कि मतलब अब उसका प्यार जो है खिलौनों के बजाय दोस्तों में जाता है, और फिर वही बच्चा और बड़ा होता है, फिर उसके और फ्रेंड्स बनते हैं। पहले आपके मतलब सेम जेंडर के फ्रेंड्स रहते हैं, फिर अपोजिट जेंडर के भी आपके फ्रेंड्स रहते हैं, और किस तरीके से आप लोगों के टुवर्ड्स होते हैं। फिर माँ बुलाती रहती है, अरे बच्चा मेरी बात तो सुन लो, मेरी बात तो सुन लो, और बोलते रहे तुम तो बार बार बोलती रहती हो यार, जल्दी से बोलो मेरे को जाना है, मेरे दोस्त मुझे बुला रहे हैं, या somebody is waiting for me like that. दोस्तों क्या हुआ ये बताओ, जिस माँ के बगैर हम रह नहीं सकते थे, आगे रिलेशन बढ़ते गए और फिर बाकी दुनिया आती गई, अच्छी लग, और ये हर रिश्ते में होता है, ये भी ध्यान देना। खिलौनों के साथ भी हुआ था, माँ भी पहले बहुत अच्छी लगती थी, फिर माँ के बजाय खिलौने अच्छे लगने लगे, खिलौने के बजाय पहले छोटे दोस्त अच्छे लगने, लगने लगे, और फिर उन छोटे दोस्तों को हमने छोड़ा और बड़े दोस्त हमें अच्छे लगने लगे, पहले जेंडर के अच्छे लगने लगे, सेम जेंडर के, फिर अपोजिट जेंडर के, और ऐसे ये कारवां चलता गया। लेकिन ऐसा कोई शख्स है जिसको कि आपको लगता हो कि नहीं नहीं ये तो एकदम परफेक्ट पर्सन है भाई, this person is made for me only, I have not found such person yet, okay, truly speaking, okay. So being with people and be having it's okay and fine, but if you will find somebody who is completely perfect, he has nothing to do, the person is going to look after you, he is going to love you, he is going to take care of you, all this is my dear myth. What is this? This is a myth. Such person is not in this earth. Even Bhagwan Ram was not able to hear Sima Sita for everything. Even Lord Krishna was not able to hear Rukmini for everything. Okay, so who are the other guys? Okay. Now, so what did you learn here? Don't your, don't your, don't waste your time in laziness and don't waste your time in attachment. And listen, there is only one love in this world which always goes on increasing, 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 and you enjoy this love like anything, and you don't feel any shame, you don't feel any type of cheating from this side, neither from your side nor from the other party. And you know what is that love? Ask me, what is that love, Jyoti? That love is towards God. That love is towards spirituality. In whatever religion you believe, in whatever God you believe. I'm not saying just you believe in Lord Krishna or Rama. Whatever, if you are a Muslim, believe in your Allah. If you are a Christian, believe in your Jesus Christ. Okay? Whoever you are, if you are a उपासक ऑफ निराकार, अगर आप निराकार की साधना करते हो तो आप निराकार में ही यकीन करो। बट मेरा आपको कहने का एक ही मतलब है दोस्तों कि प्यार ही करना है तो ऐसे शख्स को करो ना जहाँ पे कि वो प्यार हमेशा बढ़ता जाए। देखो, ईश्वर का जो प्यार होता है, ईश्वर की जो आराधना होती है, वही एक ऐसी चीज़ होती है जो कि दिन प्रतिदिन बढ़ती ही जाती है, और वहाँ पे कभी भी कोई कंपटीशन नहीं आता है, वहाँ पे कभी कोई जेलस नहीं आता है, और वहाँ पे कभी ये बात भी नहीं आती है कि भगवान ने मुझे छोड़ करके किसी और को प्यार किया। आप जितना प्यार देते हो वो आपसे ज़्यादा प्यार आपको देते हैं, आपसे ज़्यादा ट्रस्ट आपको देते हैं, और आप हमेशा अपने आप को बहुत कॉन्फिडेंट फील भी करते हो कि अरे ईश्वर का आशीर्वाद मेरे पास है, ईश्वर का हाथ मेरे पास है, because he has made the whole world, he has made the whole srishti. Okay, तो what is beyond from him. There is nothing which is beyond from him, my dear friends. Okay, this video literally I'm just sharing with you from my heart. Okay, because I can live without everything, but I can't live without God. I love him. I love him so much. That's why I'm sharing my thoughts. I feel God not like, uh, only meeting with him in a meditation, uh, for 1 hour or half an hour like that. No, I feel him. I, I consider him, he is just, if my hand is moving, it is moving towards his blessings. If my feet is moving, it is moving toward his blessing. If I'm thinking, I have the thought of God. Okay, such feelings I keep and I feel a different level of understanding, love, happiness. And my dear friends, I'll say it's experience. Just you experience, you start loving God. Those who think, uh, people avoid you, or if you have that, uh, self-worth problem or self-esteem problem, I'll say please start meditating and connect with God, commune with God, speak with God like you. For example, you know, sometimes it happens, uh, everybody faces the problem. Sometimes even I face the problem. So I speak with Lord and I say one thing, hey, I love you. I love you too much, my Lord, my God, my Lord Krishna. If I'm going to defeat in this battle, I don't have any problem, but you take care of yourself. What people will tell me? They will tell me you love a lot to God and God has put you in the dirt. I don't think you will accept this. <laughs> Really, I speak in this way and I have found my, whenever I, whenever I thought, I think anything to get, to achieve, I get it, my dear friends, and without any extra effort or putting my nose a lot into that work, okay? I get it easily, in an easy way, okay? So, आप भी ये काम कर सकते हो। अगर आप ईश्वर से कम्यून करना सीखते हो तो ये जर्नी आपके लिए बहुत आसान हो जाएगी, बहुत इजी हो जाएगी, ओके? सो, अब देखो, हमने ये समझ लिया कि फाल ये लेजी, मतलब ये लेजीनेस है जो बोलते हैं कि मैं बहुत बिजी हूँ और अपने लिए और मेडिटेशन के लिए भी समय नहीं निकाल पाते, तो मैं बोलूँगी ये आपका लेजीनेस है, okay? Please come out of that, don't give this excuse. Another thing, point number 4, what is that? हमेशा एकाग्रचित रहें और अपनी लाइफ को कंट्रोल करें, otherwise life will control you. हमेशा हर एक समय आप एकाग्रचित रहें और अपनी लाइफ को कंट्रोल करें। मतलब क्या थॉट्स आपको अपने अंदर लाने हैं, किन लोगों के साथ रहना है, किन लोगों को अपने पास आने देना है, किन लोगों को नहीं आने देना है।
और माय डियर फ्रेंड्स, क्या आपको करना है, क्या आपको नहीं करना है, क्या आप सह सकते हो, क्या आप नहीं सह सकते हो, हर एक चीज़ मैं बोलूँगी कि यहाँ पे आप अपने लाइफ को कंट्रोल करें, क्योंकि अगर आप अपनी लाइफ को कंट्रोल नहीं करेंगे then other people will control your life which will be very much injurious for your health, जो कि आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत हानिकारक होगा। ओके, क्योंकि हर एक इंसान अपने हिसाब से जीना चाहता है। वो इंसान ही नहीं बोलूँगी, हर एक जीव अपने इंसान अपने हिसाब से जीना चाहता है। एक बर्ड भी जो है ना, वो जब खा रही है और कोई और बर्ड उसके बीच में आती है तो वो उसको चोंच मारती है, भाग यहाँ से भी, मेरा टाइम है। ओके, एक एनिमल भी अगर कुछ खा रहा है या कुछ कर रहा है और कोई और आकर उसको डिस्टर्ब करता है तो वो उसको उसके ऊपर अटैक करता है, क्योंकि बोलता है नहीं अभी मैं ये काम कर रहा हूँ, मुझे करने दो। तो everybody wants to be free, whether it's animal और वेदर it's a bird और we, means all living being wants to be free. So be free and allow people to be free. Okay, but be free का मतलब ये नहीं होता है डिसएडवांटेज किसी चीज़ का लेना। ओके, हमेशा ध्यान देना, God has given us two powers. You know what? He has given us only two powers. First, willingness to accept him means God. Willingness to means we are free to accept God, and willingness to reject him. और हमारी अपनी इच्छा उनको ना एक्सेप्ट करने की या उनके बगैर भी रहने की। तो जिन लोगों के जीवन में ईश्वर का आशीर्वाद प्राप्त है वो उनकी खुद की विलिंगनेस है, और जहाँ पर नहीं है या जो नहीं बिलीव करती है उनकी खुद की विलिंगनेस है। But in a country like India में बोलूँगी कि हम सभी 98% ऑलमोस्ट जो है we are God loving people. At the same time we are God fearing people. In our country lot में they are God fearing people. God fearing मतलब कोई काम करते हैं लेकिन डरते हैं, हम एक काम को इसलिए करें भगवान नाराज हो जाएंगे। अरे भगवान को कुछ नहीं पड़ी आपसे नाराज होने की, भगवान आपको सही रास्ते पर लाना चाहते हैं, इसलिए उन्होंने वो मार्ग दिखाया और आप उस मार्ग का अनुसरण कर रहे हैं। Next point my dear friends, which is very much important, that is at night decide I will increase my will power daily and commune with God. At night you have not to go to bed without meditation. आप रात्रि में बिना ध्यान के कभी भी बेड पर ना जाएं। आप रात्रि में बिना ध्यान के कभी भी बेड पर सोने के लिए ना जाएं। और आप उस समय अपने आप से कहें, इस समय मेरी ईश्वर से, मेरा ईश्वर से सानिध्य बहुत इंपॉर्टेंट है, मेरा उनके साथ बैठना, उनसे बात करना बहुत इंपॉर्टेंट है, और मैं अभी नींद के छलावे में नहीं आने वाला। अभी मैं नींद की, क्योंकि नींद जो होती है ना वो आपको बहुत बोलेगी नहीं तुम बहुत थक गए हो, अभी ध्यान नहीं कर सकते, चलो चलो सो जाओ सो जाओ, तुम रेस्ट ले लो, नहीं सुबह उठ नहीं पाओगे, तुम्हें काम करना है। हे, ये अभी आपका पूरा जीवन आपको यही लेक्चर देता रहा है और इस लेक्चर से आपका कुछ हुआ नहीं, तो एक काम करो, जो मैं बोलती हूँ थोड़ा सा फॉलो कर लो, अगर कुछ फ़ायदा होता है तो अच्छी बात है, नहीं तो उसको रिजेक्ट करना तो आपके हाथ में है, no problem at all. Okay, so what you need to do my dear friends, before going to bed you need to meditate.
At least half an hour. अगर हाफ एन आवर पॉसिबल नहीं है तो कम से कम पंद्रह मिनट, चलो वो भी पॉसिबल नहीं है तो दो मिनट ही कर लेना। लेकिन भाई मुझे मालूम है, अरे सोते समय भी क्या काम है, आप आराम से half an hour twenty minutes कर सकते हो, right. Commune with God at night. When you wake up early in the morning, जैसे ही आप सुबह उठते हो तो तुरंत आप बैठो, पाँच से दस मिनट मेडिटेट करो और उसके बाद आप आगे बढ़ो, ठीक है। Next my dear friends, so this was all about, and I will say my dear friends, one bonus point I will give you here. I discuss with you five points, okay. और अभी मैं आपको एक बोनस पॉइंट दे रही हूँ, वो ये दे रही हूँ कि आप अपने जीवन में हफ्ते में एक दिन ऐसा निकालें जिस दिन आप अपने आप से कमिट करें कि आज मैं ऑल डे लॉन्ग ईश्वर के साथ रहने वाला हूँ। Wherever I will go, whatever I will do, I will feel like the God, God is with me, okay. वो मुझे देख रहे हैं, वो मुझे फील कर रहे हैं, वो मुझे महसूस कर रहे हैं, वो मेरे विचारों में हैं, वो मेरे हाथों से काम कर रहे हैं, वो विचारों से, वो मेरे थॉट पैटर्न से सोच रहे हैं, वो मेरे पैरों से चल रहे हैं। He is with me, the divinity is within me. And my dear friends, you know, if any thought comes, any negative thoughts or anything, even positive thoughts comes, you have to surrender everything to God and just realize how are you feeling that day, okay? And better if you can be fast on that day. अगर आप उस दिन फास्ट रह सकते हो, उपवास रह सकते हो, तो ये आपके लिए बहुत अच्छी बात होगी। मैं कोशिश करती हूँ वीडियो पूरा हिंदी में बनाने का, बट बीच में इंग्लिश आ जाती है, तो I think इतना तो हम सभी को समझ में आते हैं, क्योंकि इंडियन ही ऐसे लोग हैं जो इतनी भाषाओं पे कमांड रख सकते हैं, English, Hindi, Gujarati, Marathi, Sanskrit, all right. So दोस्तों, तो ये मैंने आपसे फाइव पॉइंट डिस्कस किए और मुझे आशा और उम्मीद है कि आपको यह अच्छा लगा होगा। और अगर यह पॉइंट्स अच्छे हैं, आपके जीवन में बदलाव लाते हैं, तो आप लोगों को इस पॉइंट्स को अप्लाई करने में मदद करें और इस वीडियो को आप लोगों तक पहुंचाएं, ठीक है। तो सबसे एक बार मैं आपको रिपीट कर देना चाहूँगी, सबसे फर्स्ट पॉइंट जो हमने डिस्कस किया था फ्रेंड्स, वो क्या था? फर्स्ट, व्हेनेवर जब भी आप प्रार्थना करें तो दृढ़ निश्चय कर लें कि उस प्रार्थना का उत्तर आपको अवश्य आना चाहिए। दूसरी बात थी, एकांत में रहने का आपको प्रयत्न करना है, means you have to be in isolation, okay. आपको एकांत में रहने का प्रयत्न करना है, लोगों की संगत से बचें, ज़्यादातर लोगों की संगत से बचें, कम ही दोस्त बनाएं, कम ही लोगों के साथ उठक बैठक रखें। Third point was that don't waste your time in laziness, okay, doing nothing, don't be busy, बिना कुछ करते हुए बिजी ना हो। फोर्थ पॉइंट वाज एकाग्रचित रहें और अपनी लाइफ को कंट्रोल करें, otherwise life will control you. And that last point but not the least, at night I will increase my will power and communi-, communicate with God. At night I will increase my will power and communicate with God.
And my dear friend, just I'll say, I will give you one affirmation here, okay, and just give this affirmation to yourself. ईश्वर की इच्छा शक्ति से सशक्त हुई मेरी इच्छा शक्ति मेरे लक्ष्य को पूरा करेगी। Means if you have any goal, you want to achieve your goal, आपके पास कोई गोल है जिसे आप प्राप्त करना चाहते हो, तो आप ये बोलो कि ईश्वर की इच्छा शक्ति से सशक्त हुई मेरी इच्छा शक्ति मेरे लक्ष्य को पूरा करेगी। Means whatever I am doing, there is a willpower of God and I will accomplish my goal because the willpower of God is in my goal, okay, in is already in my will, okay, God's will exists in my will too, right? So my dear friends, again I'll give this affirmation three times and I'll meet with you in next video. ईश्वर की इच्छा शक्ति से सशक्त हुई मेरी इच्छा शक्ति मेरे लक्ष्य को पूरा करेगी। ईश्वर की इच्छा शक्ति से सशक्त हुई मेरी इच्छा शक्ति मेरे लक्ष्य को पूरा करेगी। ईश्वर की इच्छा शक्ति से सशक्त हुई मेरी इच्छा शक्ति मेरे लक्ष्य को पूरा करेगी। दोस्तों प्रणाम, हम लोग फिर मिलेंगे नए video में जल्दी ही और कुछ अच्छी बातों के साथ में, राइट? सो ये आज आपके लिए एक बेस्ट video मैंने दिल से शूट किया, आप इसको सुने और जीवन में अमल में लाएं। Bye bye, take care, will see you soon.